हे फ्रेंड्स, मैं हूं आशुतोष चांद। मैं आपको सिखाता हूं साइंस एक्सपेरिमेंट और डेली डिवाइसेस को रिपेयर करना, जिसमें मैं आपकी हेल्प कर सकता हूं। हम आपको electronic एक्सपेरिमेंट से जुड़ी हुई वीडियोस हमारे channel creative science workshop में प्रोवाइड कराते हैं।
नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे INDUCTOR COIL यानी कि चोक के बारे में। तो सबसे पहले ये स्क्रीन पे जो फ़ोटो दिख रहे हैं इनको देख लेते हैं। ये सारे हमारे जो चोक होते हैं, सारे तरह के चोक इसमें हमने दिखाए हुए हैं। तो सबसे पहले समझते हैं इसका work क्या होता है। इसका जो मेन work होता है एसी को ब्लॉक करना और डीसी को पास आउट करना, ये इसका मेन work होता है। लेकिन होता क्या है कि जो हमारी INDUCTOR COIL का जो इम्पीडेंस होता है वो बहुत लो होता है, जिसकी वजह से कुछ एसी पल्स भी हमारी चोक के इंडक्टेंस को पार करके चली जाती हैं। ये इसका कुछ ये वाला जो है आप देख रहे हैं, ये इसके टाइप्स हैं। और एसी डीसी जो कम आवृत्ति की जो करंट्स होते हैं उनको पास आउट होने देता है, और जो हाई आवृत्ति यानी हाई फ्रीक्वेंसी current होता है उसको पास आउट नहीं होने देता है। और ये जिसके कारण इंडक्टेंस जो इसमें जो हमारा चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है, जैसे इसमें current बहता है इस COIL पे तो इसमें एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। तो ये जो चुंबकीय क्षेत्र होता है जिस कारण से उत्पन्न होता है उसी का प्रतिरोध, उसी का विरोध करता है, इसी को बोलते हैं हमारा जो फैराडे के जो नियम थे उन्हीं पे ये आधारित है। अब बात करते हैं इनके टाइप्स के बारे में। तो इनको दो, दो भागों में बांटा गया है, एक हमारा वेरिएबल और एक फिक्स। तो वेरिएबल जो होता है उसको हम घटा बढ़ा सकते हैं, लेकिन जो फिक्स होता है उसको घटा बढ़ा नहीं सकते हैं। जितने हेनरी का है उतने ही हेनरी का रहेगा। जो इसकी कैपेसिटी मापने की जो, जो हमारी यूनिटी होती है वो हेनरी में होती है और उसको एच से डिनोट करते हैं। फिर उसके बाद इनको इनकी कोर के आधार पर बांटा गया होता है, iron core, air core, ferrite core, carbon core वगैरह में इनको बांटा गया होता है। शेप के आधार पर भी होते हैं ये। तो जैसे आप ये देख रहे हैं तो ये हमारा आयरन कोर INDUCTOR है, ये हमारा फेराइट कोर INDUCTOR है, ये हमारा टोरिडल फॉर्म में है, और ये हमारा एयर कोर है। ये इंडक्शन में इसका यूज किया जाता है। चार्जिंग के जो हमारे फ़ोन वगैरह चार्जिंग के जो सपोर्टर आते हैं उनमें भी इसका यूज किया जाता है। और ये सरफेस माउंटेड हमारे INDUCTOR कॉइल्स हैं, और ये हमारा वेरिएबल COIL है। इसको बनाने के लिए क्या करते हैं, एक कोटेड वायर लेते हैं कॉपर का और उसको किसी मैग्नेटिक कोर पे उसको, उसकी जो राउंड्स होते हैं उसमें लगा देते हैं। बनी हुई जो युक्ति होती है उसको हम लोग INDUCTOR COIL बोलते हैं। तो फ्रेंड्स, अब इसके कुछ और पार्ट्स देख लेते हैं टाइप्स में। फ्रेंड्स, जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये हमारा मल्टी लेयर INDUCTOR है, ये एसएमडी में होता है। तो ये जो आप साइड देख रहे हैं, ये साइडों में एक खोल लगाया गया होता है धातु का, दूसरी साइड भी ऐसे ही खोल लगाया गया होता है। और जो इसका बीच का जो पार्ट होता है ये हमारा फेराइट कोर होती है इसके अंदर। और ये जो ऊपर आप देख रहे हैं कलर्ड, ये हमने बिल्कुल पतले पतले वायर जो होते हैं इसमें टर्न्स लगाए गए होते हैं। इस प्रकार जो हमारा बन के तैयार होता है उसको बोलते हैं multi layer chip inductor. Friends, ये जो आप देख रहे हैं ये हमारी सील्डेड वेरिएबल INDUCTOR है। इसकी जो इसकी जो हमारी क्षमता होती है, जो हमारा जो इंडक्टेंस होती है उसको हम लोग घटा बढ़ा सकते हैं, इसीलिए इसको वेरिएबल INDUCTOR बोलते हैं। ये हमारा होता होता है एयर कोर INDUCTOR. इसको कैसे बनाते हैं, इसके जो इसकी कोर है इस पे कोर नहीं लगी हुई है, कोर के रूप में इसमें एयर भरी हुई है। और ये मोटे वायर जो होते हैं इसमें ऐसे टर्न्स लगाए गए हैं और दो इसमें वायर निकले हुए हैं। ये हमारा होता है फेराइट कोर INDUCTOR. इसमें क्या होता है, इसमें कई सारी COIL है, इसमें पहली COIL, दूसरी COIL, तीसरी COIL, चौथी COIL। देखने में लगभग ट्रांसफार्मर जैसा ही लगता है, लेकिन असल में ये ट्रांसफार्मर होता नहीं है। और ये भी हमारा फेराइट कोर ट्रांसफार्मर होता है। इसको फेराइट कोर बोलते क्यों हैं? क्योंकि इस पर कोर के रूप में फेराइट जो धातु होती है उसका यूज़ किया गया है इस पर। ये हमारी है bobbin inductor coil. Bobbin inductor coil इसको क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये जो आप साइड में देख रहे हैं ऐसे ही बॉबिन की बिल्कुल आकार की इसकी COIL होती है बेस वाली, जिस पे इसको वायर को लपेटा गया होता है, इसको बोलते हैं बॉबिन INDUCTOR COIL.
ये हमारा है टोराइडल कोर INDUCTOR COIL. इसमें ये गोल घेरे नुमा एक फेराइट कोर होती है, उस पर ये मोटे वायर्स जो होते हैं इसमें लपेटे गए होते हैं और इसे गोल आकार की वजह से इसको बोलते हैं टोरोइडल कोर INDUCTOR COIL. ये होती है कलर रिंग INDUCTOR COIL और इसको एक्सल COIL भी बोलते हैं। और ग्रीन INDUCTOR इसको इसलिए बोलते हैं जो इसका कलर होता है हरे कलर की, नीले कलर की होती है, इसलिए इसको ग्रीन INDUCTOR COIL बोलते हैं। और जो देखने में आपको लग रहा होगा रेजिस्टेंस जैसा, लेकिन रेजिस्टेंस जो होता है यहाँ से पूरा चपटा होता है, लेकिन इसमें ऐसे कोन निकले होते हैं लट्टू की तरह। दूसरी साइड भी ऐसे ही कोन निकले होते हैं बाहर की तरफ, और इस पर कलर कोडिंग ये की गई होती है। इसी कलर कोडिंग के आधार पर इसकी कैपेसिटेंस जो होती है वो मालूम पड़ती है कि कितने हेनरी का ये है। अब फ्रेंड्स ये जो आप देख रहे हैं ये सील्डेड एसएमडी INDUCTOR है। एसएमडी का मतलब सरफेस माउंट डिवाइस INDUCTOR है। ये हमारे इनको किसी पीसीबी प्लेट पे इस सरफेस से इसको सोल्ड कर दिया जाता है सोल्डिंग आयरन की हेल्प से, इसलिए इसको बोलते हैं सोल्डेड एसएमडी इंडिकेटर। इसमें भी वही चीज़ें होती हैं। ये है हमारा वायरलेस चार्जिंग COIL. इसका इस्तेमाल फ़ोन चार्जिंग में, जैसा मैंने बताया था कि फ़ोन चार्ज करने के लिए इसके ऊपर एक फ़ोन के पीछे जो होता है ऐसे कैबिनेट लगा दी जाती है, बिल्कुल सेम टू सेम COIL होती है जो फ़ोन पे ऐसे चिपका दी जाती है। और फ़ोन पे चिपकाने के बाद में एक बॉक्स होता है जिस पे यही COIL लगी होती है, फिर इसको उसके ऊपर ऐसे ऐसे हम लोग ऐसे रख देते हैं और फ़ोन हमारा चार्ज होने लगता है। और इंडक्शन में भी सेम इसका यूज होता है, इसलिए इसको इंडक्शन COIL भी बोलते हैं, वायरलेस चार्जिंग COIL भी बोलते हैं इसको। फ्रेंड्स इसमें ढेर सारी कॉइलें यूज की होती हैं, इसलिए इसको बोलते हैं कपल्ड INDUCTOR COIL. तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। आगे की वीडियो में बताएंगे कि इनकी जो कैपेसिटी होती है कितनी हो सकती है और कहाँ कहाँ पे इनका यूज़ किया जाता है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।
वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।